नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिसपे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। लोकसभा चुनाव के चौथे चरण में 10 राज्यों की छियानवे सीटों पर हुई वोटिंग, दिग्गजों की किस्मत ईवीएम में कैद। वोटिंग के बीच बंगाल में फिर बवाल, माधवी लता के खिलाफ केस दर्ज। बिहार से विपक्ष पर गरजे पीएम मोदी, वाराणसी में मोदी मोदी की गूंज, काशी में किया भव्य रोड शो, कल करेंगे नामांकन दाखिल, उससे पहले काशी विश्वनाथ करेंगे आशीर्वाद। नामांकन के बाद पहली बार रायबरेली पहुंचे राहुल गांधी, बहन प्रियंका भी रैली में रही मौजूद। जनसभा को संबोधित कर राहुल गांधी ने बताया कि आखिर क्यों रायबरेली से चुनाव लड़ने पहुंचे। विधायकों के बाद केजरीवाल ने आज की पार्षदों के साथ बैठक, कल एमसीडी की बड़ी बैठक। इसी बीच केजरीवाल को सुप्रीम झटका, सीएम पद से हटाने की मांग पर Supreme Court ने एलजी पर छोड़ा फैसला। Hemant Soren को Supreme Court से लगा बड़ा झटका, केजरीवाल का उदाहरण, फिर भी नहीं मिली अंतरिम जमानत। कोर्ट ने सरकार और ED को जारी किया नोटिस, अगली सुनवाई अब 17 मई को। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात चुनाव से जुड़ी। लोकसभा चुनाव के चौथे चरण के लिए 9 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की छियानवे सीटों पर आज वोटिंग पूरी हुई। चौथे चरण में छियानवे सीटों पर 1717 उम्मीदवार मैदान में रहे, जिसमें 1540 पुरुष और 170 महिला कैंडिडेट हैं। कई दिग्गज चौथे चरण में मतदान में हैं। सभी की किस्मत अब ईवीएम में कैद हो चुकी है। महिला वोटर्स में आज जबरदस्त उत्साह नजर आया। वोटिंग परसेंटेज 60 पार रहा, तो वहीं वोटिंग के बीच में पश्चिम बंगाल से फिर हिंसा की खबर सामने आई। दुर्गापुर में दिलीप घोष की गाड़ी पर हमला किया गया। घोष की गाड़ी को घेरकर विरोध प्रदर्शन किया गया। साथ ही हैदराबाद से असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ चुनाव लड़ रही बीजेपी कैंडिडेट माधवी लता विवादों में आज घिरती नजर आई। हैदराबाद के एक बूथ पर कुछ मुस्लिम महिला वोटर्स से आईडी माधवी ने मांगा, उनके चेहरे से बुर्का हटवाया और आईडी से मिलान किया। इस पर विवाद छिड़ गया। घटना का वीडियो सामने आने के बाद माधवी लता के खिलाफ हैदराबाद के मलकपेट पुलिस स्टेशन में केस दर्ज कर लिया गया है। सर, चौथे चरण की वोटिंग आज कैसी रही?
देखिए, चौथे चरण की वोटिंग में जहां जहां पर देखना होता है कि आंध्र प्रदेश में सारी सीटों पर चुनाव था, लेकिन वहां पर कोई ज्यादा हंगामा नहीं हुआ। हालांकि जगन मोहन रेड्डी इस बार थोड़े से परेशान नजर आ रहे हैं, क्योंकि एनडीए का पलड़ा भारी दिखाई पड़ रहा है। पवन कल्याण और चंद्रबाबू नायडू के साथ भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से गठबंधन किया, वो लग रहा है कि 2014 का परिणाम फिर से पलट सकता है। 2014 में जैसे एनडीए को 17 सीटें, 8 सीटें वाईआरएससीपी को मिली थी, उसी तरीके से 10 से ज्यादा सीटें एनडीए को इस बार मिलने की संभावना है। लेकिन हंगामा कहां हो रहा है? पश्चिम बंगाल में। कहां चल रहे हैं पत्थरबाजी, कहां हो रहा है? पश्चिम बंगाल में। हिंसा तो पहले चरण से चौथे चरण तक कभी भी पश्चिम बंगाल में रुकी नहीं है। हर जगह पर झगड़ा होना ही है। भारतीय जनता पार्टी और टीएमसी के कार्यकर्ताओं के बीच भी झगड़ा हुआ और घोष के ऊपर भी हमला हुआ। इसका मतलब है कि ममता बनर्जी की परेशानी इस बीच दोगुनी तिगुनी बढ़ गई है। उन्होंने गुंडागर्दी की ठान ली है। लेकिन सबसे चैलेंजिंग सीट जो है, चैलेंजिंग इसलिए है कि 4 दशक से इस्लामिक फोर्ट किला बना के ओवैसी का परिवार हैदराबाद में रखे हुए है और इस बार जैसा चैलेंज मिला है, चुनौती मिली है कि ओवैसी जैसा व्यक्ति मंदिर में जा रहा है, भगवा साफा ओढ़ रहा है और उसके बाद उसके पीछे खड़े लोग उनसे भगवा चादर हटा रहे हैं, लेकिन ओवैसी मंदिर जा रहा है, उसे जाना पड़ रहा है। ऐसी स्थिति असदुद्दीन ओवैसी की रही। इसीलिए जब फर्जी वोटर को वहां से हटाया जा रहा था, जब माधवी लता ने खुद कमान संभाली और मुस्लिम महिलाओं के बुर्के के नीचे की सच्चाई जानना चाहिए, तो इन लोगों ने, यानी कांग्रेस और ओवैसी, ये दोनों के बीच सेटिंग है और तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार, तो कहीं भी मामला तो दर्ज होना ही था।
अब बात करते हैं पीएम मोदी के धुआंधार प्रचार की। बिहार दौरे के दूसरे दिन पीएम मोदी ने आज हाजीपुर, मुजफ्फरपुर और छपरा के सारण में सभा की और मंच से विपक्ष पर जमकर प्रहार किया। पीएम मोदी ने अपने भाषण में कहा कि मुसलमानों को आरक्षण देकर विपक्षी दल देश में आग लगाना चाहते हैं। आरजेडी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियां तुष्टिकरण की गुलाम है। साथ ही विपक्षी दलों पर निशाना साधते हुए पीएम ने कहा कि ये लोग इतने डरे हुए हैं कि इन्हें रात को सपने में भी पाकिस्तान का परमाणु बम दिखाई देता है। इंडी गठबंधन के नेताओं के कैसे कैसे बयान आ रहे हैं। कहते हैं कि पाकिस्तान ने चूड़ियां नहीं पहनी है, अरे भाई नहीं पहनी तो क्या हुआ, पहना देंगे। साथ ही बिहार के बाद पीएम मोदी वाराणसी पहुंचे। काशी में पीएम ने 5 किलोमीटर का लंबा रोड शो किया। रोड शो में भव्य नजारा नजर आया। मोदी मोदी के नारे गूंजे। पीएम मोदी का ये वाराणसी दौरा काफी खास है क्योंकि कल पीएम अपना नामांकन दाखिल करेंगे। उससे पहले काशी विश्वनाथ धाम में भगवान के दर्शन करने पहुंचेंगे और उनका आशीर्वाद भी लेंगे। पीएम मोदी इन दिनों लगातार चुनावी प्रचार में तो जुटे हैं, लेकिन कल अपना खुद का नामांकन भी दाखिल करने जा रहे हैं। क्या कुछ तैयारियां हैं?
देखिए, तैयारी तो पहले से बहुत बेहतर है, क्योंकि एक दिन पहले रोड शो कर रहे हैं। आप दूसरे नेताओं के या देखा जाए तो राहुल गांधी जैसे नेताओं को देखें जो कि नॉमिनेशन करने जाते हैं तो चुपके से जाते हैं, अपने पूरे परिवार के साथ रायबरेली गए थे और Wayanad में तो प्रियंका वाड्रा के साथ ऐसे ही चले गए। लेकिन पीएम मोदी एक दिन पहले काशी को झकझोर रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं कि कल हम नामांकन करने वाले हैं, रोड शो, इसके एक पृष्ठभूमि तैयार हो रही है। लेकिन जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी ने इस पूरे देश की राजनीति को बदली है, उसकी दिशा को बदली है, उससे पूरा विपक्ष हैरान है इस बात को लेकर कि बिहार में उन्होंने क्या कहा, मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति। Uttar Pradesh गए, वहां पर उन्होंने काशी विश्वनाथ का दर्शन किया और फिर आगे भी वो हर जगह पर बात करेंगे मंदिर हिंदुत्व की, बात करेंगे तुष्टिकरण की राजनीति की। अब ये जो मुसलमान केंद्रित राजनीति पहले रही थी, इस बीच जो बदलाव हुआ है, मुसलमान केंद्रित राजनीति में हिंदू बटे होते थे, मुस्लिम टैक्टिकल वोटिंग करते थे। आज विपक्ष इस बात से परेशान है कि अगर कहीं भी मंच से हम मुसलमानों की बात करते हैं तो उसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ेगा। अब जो राजनीति का केंद्र है वो मुस्लिम नहीं रहा। ये बड़ी जीत भारतीय राजनीति के लिए है, हिंदुस्तान के लोगों के लिए है कि तुष्टिकरण की राजनीति करने वाले पार्टियां भी आज मुसलमानों की बात करते हुए डर रही है, कतरा रही है,
जी, तो पीएम मोदी का तूफानी दौरा जारी है, तो वहीं राहुल गांधी नामांकन के बाद आज पहली बार रायबरेली पहुंचे। राहुल गांधी ने आज अपनी बहन प्रियंका के साथ संयुक्त रैली की। रैली के जरिए अपने वादे गिनाए, मोदी सरकार की कमियां गिनाई। तो वहीं पिछले एक हफ्ते से उनकी बहन प्रियंका गांधी ने मोर्चा संभाल रखा है। वो दिन रात नुक्कड़ सभाएं और रैलियां कर रही हैं। साथ ही आज राहुल गांधी ने रायबरेली से चुनाव लड़ने की वजह बताई। राहुल गांधी ने कहा कि मेरी दो माताएं हैं, एक सोनिया गांधी और दूसरी इंदिरा गांधी। रायबरेली मेरी इन दोनों माताओं की karmabhoomi है, इसीलिए मैं यहां से चुनाव लड़ने आया हूं। karmabhoomi को तो याद कर रहे हैं, लेकिन जन्मभूमि क्यों भूल गए राहुल गांधी?
क्योंकि जन्मभूमि नहीं याद ही नहीं है। जिस तरीके से पूरा परिवार इनका जो है, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा और राहुल गांधी, ये तीनों के तीनों इस बार डरे हुए हैं रायबरेली को लेकर कि Uttar Pradesh से गांधी नेहरू परिवार को मुक्ति मिल जाएगी। अब वहां पर ये चुनाव लड़ने के लायक नहीं रहेंगे, क्योंकि देखिए जब राहुल गांधी जाते हैं रायबरेली में प्रचार करने के लिए, और उस समय प्रचार करने के लिए वहां पहले से प्रियंका वाड्रा मौजूद है, और उसी बीच सोनिया गांधी जो है वो वीडियो संदेश देती है और वीडियो संदेश में क्या कहती है, भाई राहुल गांधी बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, एक लाख रुपया हर गरीब महिला के अकाउंट में डलवाएंगे और आप सोचिए कि हमें सत्ता के लिए वोट दीजिए और हम आपके अकाउंट में एक लाख रुपया डलवा देंगे। ये महिलाओं का प्रलोभन देना है। इस तरीके से पूरा परिवार, तीनों लोग, मां, बेटी और बेटा, तीनों रायबरेली में लगे हैं। सोनिया गांधी इसलिए नहीं जाना चाहती है कि वहां पर जाने से हो सकता है एंटी इनकम्बेंसी हो, हो सकता है कोई जवाब देना पड़े कि आप राज्यसभा में जब जा सकती हैं तो रायबरेली को क्यों छोड़ रही हैं। हो सकता है कि इनको कोई काम गिनाना पड़े कि आपने पिछले पांच सालों में कितनी बार रायबरेली का दौरा किया। और दूसरी बात यह भी है कि उनकी तबीयत भी साथ नहीं देती है, लेकिन लगी हुई हैं, वो भी वीडियो संदेश जारी कर रही हैं। जिनको हिंदी पढ़ना नहीं आता वो हिंदी में बात कर रही हैं, हिंदी में भाषण दे रही हैं और हिंदी में संदेश दे रही हैं। लेकिन ये तो उनके डर को दिखाता है कि क्या गांधी नेहरू परिवार को इतनी मेहनत करनी पड़ेगी रायबरेली से चुनाव जीतने के लिए, इन लोगों ने सोचा नहीं था। आज टक्कर ऐसी है कि राहुल गांधी अभी वहां प्रचार करने जा रहे हैं, प्रियंका वाड्रा कैंप लगाए हुए हैं, फिर भी इन लोगों के अंदर डर है कि ये भी हमारे हाथों से निकल जाएगा।
जी, तो राहुल गांधी की भी चुनावी यात्रा का कोई असर नहीं दिख रहा है। तो वहीं चुनावी कैंपेन के लिए जेल से रिहा हुए केजरीवाल अपनी छवि को सुधारने के लिए हर दिन कुछ ना कुछ कर रहे हैं और जनता को अपने पाले में लाने की पूरी कोशिश में जुटे हैं। विधायकों के साथ मीटिंग के बाद केजरीवाल ने आज पार्षदों के साथ बैठक की है और कल एमसीडी की बड़ी बैठक भी बुलाई गई है। इसी बीच केजरीवाल के लिए Supreme Court से बुरी खबर सामने आई है। Supreme Court ने अरविंद केजरीवाल को सीएम पद से हटाने की याचिका तो खारिज कर दी, पर Supreme Court ने कहा है कि कार्रवाई करना Delhi के एलजी पर निर्भर करता है। मतलब Supreme Court ने Delhi के एलजी को हरी झंडी दे दी है। लगातार केजरीवाल बैठकें तो कर रहे हैं, लेकिन आज Supreme Court में क्या कुछ हुआ?
देखिए, Supreme Court मजबूर है, हमेशा आप पक्ष में फैसला नहीं दे सकते। एक बार आपने रहम कर दी तो हमेशा आपको बचते बचाते हुए भी कुछ तो बात ऐसी करनी पड़ेगी जो पिछली कोर्ट ने कही है। तो याचिका तो केजरीवाल को हटाने की थी, लेकिन Supreme Court में सुनवाई के दौरान यह कहा गया कि जब मुख्यमंत्री के ऊपर आपने इतनी शर्तें थोप दी है तो मुख्यमंत्री रहने के लायक नहीं है। इसीलिए ये उन्होंने Supreme Court में ये बात चली तो ये लेफ्टिनेंट गवर्नर के तरफ मोड़ दिया गया कि हमें संवैधानिक अधिकार नहीं है। हालांकि अगर देखा जाए गौर से तो Supreme Court को ये अधिकार नहीं है, लेकिन ये अधिकार का उपयोग तब हो सकता है जब अगर उपराज्यपाल यहां की सरकार को बर्खास्त कर दे, अगर बर्खास्त करेंगे या सीएम को बर्खास्त करेंगे, ये सीधे Supreme Court में पहुंचेंगे। Supreme Court तो 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे रात रात में दरवाजा खोलकर इन लोगों के लिए बैठा रहता है, क्योंकि पिछले बार जब तिस्ता से तलवार की बात हुई थी, तीन तीन बेंच रातों रात बन गए। एक बार 9 बजे बना, 2 जजों के बेंच ने फैसला नहीं दे पाए, दोनों की सहमति नहीं बनी, फिर 3 जजों का बेंच रात रात में बना दिया गया उनको बेल देने के लिए। यह स्थिति है। इसलिए केजरीवाल पर जो बताया गया, कहा गया कि अब एलजी फैसला लेंगे, एलजी एक्शन ले सकते हैं, तो एलजी को एक आधार मिला है कि हाई कोर्ट और Supreme Court दोनों तरफ से यह बार-बार कहा जा रहा है कि अगर आपको सीएम को बर्खास्त करना है या उनसे इस्तीफा मांगना है या फिर केंद्र को रिपोर्ट देना है तो वो आप दे सकते हैं, ये आपके अधिकार क्षेत्र में आता है। और एलजी का Supreme Court में जिक्र हो तो फिर केजरीवाल की मुसीबत तो 4 गुनी बढ़ जाती है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल को अगर Delhi के अंदर किसी से डर लगता है तो वो एलजी वीके सक्सेना ही है।
जी, तो केजरीवाल Supreme Court के रहम से अंतरिम जमानत पर है, तो वहीं झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren भी जेल से बाहर आने के लिए Supreme Court से रहम की भीख मांग रहे हैं। Hemant Soren की याचिका पर Supreme Court में आज अहम सुनवाई हुई। इस दौरान Hemant Soren की ओर से पेश हुए वकील कपिल सिब्बल ने कई दलीलें दी। Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को मिली जमानत का उदाहरण भी दे दिया, लेकिन Supreme Court ने फिलहाल Hemant Soren को अंतरिम जमानत देने से इनकार कर दिया। कोर्ट ने सोरेन की याचिका पर नोटिस जारी किया है। Supreme Court 17 मई को अब इस पूरे मामले में अगली सुनवाई करेगा। बेंच वही है, लेकिन केजरीवाल को राहत, सोरेन को राहत क्यों नहीं?
देखिए, जिस तरीके से कपिल सिब्बल ने बात की है, एक तरह माना जा सकता है कि जो दो जज जिन्होंने अरविंद केजरीवाल को जमानत दी, वो दोनों जज इस बेंच में थे, जस्टिस दीपांकर दत्त, जस्टिस संजीव खन्ना। और उन दोनों को जिस तरीके से कपिल सिब्बल ने आईना दिखाया, क्योंकि ये तो गए इसी आधार पर थे कि जाते हैं वहां से अरविंद केजरीवाल का मुद्दा बना के बेल लेकर चले आएंगे, लेकिन वहां पर इन लोगों के केजरीवाल के अंतरिम जमानत देने के बाद Supreme Court पर इतने सवाल उठे हैं कि जजों को आपस में बैठना पड़ा है, बात करनी पड़ी है कि भाई होशियारी से करना चाहिए काम, कम से कम आप अपने विचारधारा को कानून के ऊपर मत रखो। अगर चुनाव की बात करेंगे तो जिस तरीके से एसजी मेहता ने आपसे कहा था कि 5000 से ज्यादा मामले हैं, एक एक करके लाइन लगा देंगे, कतार लग जाएगी, आप किसके किसके पिटीशन को रिजेक्ट करोगे, आपको देखना पड़ेगा। और हर वकील आएगा तो यही कहेगा कि आपने ही फैसला दिया, चुनाव को लेकर जमानत के बाद आप दोनों ने ही की थी, तो इसलिए दोनों जज इस बीच जिस तरीके से कपिल सिब्बल की तरह देख रहे थे, वो लग रहा था कि कपिल सिब्बल ने इन दोनों को कानून का आईना दिखाया है और अभिषेक मनु सिंघवी को बताया है कि हम लोग जो हैं वो जजों के ऊपर निर्भर हैं, किस जज किस बेंच में हमारी कैसी चलेगी, क्योंकि एक ही बात एक ही तर्क दो वकीलों के मुंह से निकले और जज दोनों में ये डिफरेंस कर लें कि आपकी बात सही आपकी बात गलत, तो ये तो जजों के ऊपर सवाल है। यही बात हुआ Hemant Soren के मामले में, लेकिन मजबूरी इनकी थी क्योंकि दो दिनों से जो Supreme Court में हंगामा चल रहा है, सवाल उठ रहा है, इसके कारण ये मजबूर हो गए उनकी याचिका पर तत्काल सुनवाई करने से इनकार करके नोटिस देने के लिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital tv को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।